नमस्कार, मैं हूँ आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
सोमवार 26 जून 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास जिलहिज सात, अयन दक्षिणायन, ऋतु वर्षा, मास आषाढ़, पक्ष शुक्ल।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि अष्टमी जय संज्ञक तिथि रात्रि दो पाँच तक, तदुपरांत नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि है। अष्टमी तिथि में गाना बजाना, नृत्य, मनोरंजन, रत्न परीक्षण, प्रतिष्ठा, विवाह, गृहारंभ, गृह प्रवेश और शस्त्र संबंधी कार्य करने चाहिए। नवमी तिथि में शुभ कार्य आदि वर्जित है।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी ध्रुव व धवमुख संज्ञक नक्षत्र दोपहर बारह चवालीस तक, तदंतर हस्त क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में विवाह, यज्ञोपवीत, स्थिरता, अलंकार व वास्तु, घर संबंधी कार्य और हस्त नक्षत्र में यात्रा, विद्या, विवाह व अलंकार आदि कार्य शुभ कहे गए हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएँगे आज का विशिष्ट योग।
योग व्यतिपात नामक अत्यंत बाधाकारक अशुभ योग प्रातः छह बजकर छह मिनट तक, तदुपरांत परिघ नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। व्यतिपात योग की संपूर्ण घटियाँ व परिघ योग की पूर्वाध घटिया शुभ कार्यों में त्याज्य है। करण भद्रा संज्ञक विष्टि नामकरण दोपहर बाद एक पंद्रह तक, तदुपरांत भव बालवादीकरण क्रमशः है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज दुर्गाष्टमी, परशुराम अष्टमी, उड़ीसा, खरसी पूजा, त्रिपुरा, अष्टानिका महापर्व, जैन।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा कन्या राशि में संपूर्ण दिवारात्रि, ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन, राहा अश्विनी के दूसरे चरण में व केतु चित्रा के चौथे चरण में प्रवेश रात्रि दस अट्ठारह पर। दिशाशूल सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से प्रातः साढ़े सात बजे से प्रातः नौ बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त आज विवाह में व्यतिपात व भद्रा दोष, गृह प्रवेश में भद्रा दोष, उत्तरा फाल्गुनी में तथा विपणी व्यापार, कृपारारंभ, मशीनरी, हल प्रवहन, रामसुर प्रतिष्ठा आदि के हस्त नक्षत्र में तथा विवाह का मृत्युबान दोष युक्त हस्त नक्षत्र में मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िया सूर्योदय से प्रातः सात इक्कीस तक अमृत, प्रातः नौ चार से पूर्वाह्न दस सैंतालीस तक शुभ तथा दोपहर बाद दो बारह से सूर्यास्त तक क्रमशः चल लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बारह बजकर दो मिनट से दोपहर बारह छप्पन तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम पी, पू, श, ण आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि कन्या है। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, सत्य और मृदुभाषी, विलास प्रिय, अपने पुरुषार्थ से धनोपार्जन करने वाले, कुछ कुसंगति प्रिय, कांतिहीन चरित्र वाले और कुछ हिंसक प्रवृत्ति वाले हो सकते हैं। इनका भाग्योदय तीस वर्ष के आयु के बाद ही होता है। कन्या राशि वाले जातकों को उनके उद्योग, व्यवसाय, कार्यक्षेत्र में संतोषप्रद लाभ मिलेगा। चहु और सफलता के द्वार खुले हैं। संतान के कार्यों में बाधाएं रहेंगी।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।